डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस कर रहे हैं borrowing powers, debentures, deposits and charge का सेकंड पार्ट। और इस सेकंड पार्ट को हम स्टार्ट करते हैं डिबेंचर से। प्रोविजंस ध्यान होने से पहले हमें पता होना चाहिए कि जो डिबेंचर्स हैं वो होते क्या हैं। Debenture includes debenture stock, bonds or any other instruments of a company evidencing a debt, whether constituting a charge on the asset of the company or not. जो डिबेंचर है उससे हम ये समझते हैं कि ये कोई स्टॉक हो सकता है, डिबेंचर स्टॉक हो सकता है, नॉर्मल स्टॉक नहीं, और कोई बॉन्ड हो सकता है जिससे कि जो कंपनी है उसका जो ऋण है उसका पता लगता हो, या वो किसी असेट के ऊपर चार्ज बताता हो। जस्टिस चेट्टी जो है वो इनको डिफाइन करते हैं, a document which either creates of creates a debt और acknowledges it is a debenture. वो या तो ऋण का पता बताता हो अथवा ये बताता हो कि ये एक डिबेंचर है। वास्तव में ये सर्टिफिकेट्स होते हैं, ऋण का जो प्रमाण पत्र है उसी को ही डिबेंचर कहा गया है वास्तव में। अब इसके आते हैं प्रोविजंस। तो यहाँ पर provisions regarding issue of debentures जो है वो थोड़े से टिपिकल हैं, क्योंकि यहाँ पर क्योंकि ऋण है, ऋण की बात आ रही है, क्योंकि ऋण देने वाले जो है उनका जो इंटरेस्ट है वो प्रोटेक्ट होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले बात आती है पावर टू इशू डिबेंचर। कोई भी कंपनी है वो डिबेंचर्स को इशू कर सकती है जो कि रिडेम रिडीम हो, और वो कन्वर्टिबल भी हो सकते हैं, नॉन कन्वर्टिबल भी हो सकते हैं। कन्वर्टिबल मीन्स वो जो डिबेंचर है वो शेयर्स में तब्दील हो सकते हैं, लेकिन जो डिबेंचर हैं वो वास्तव में ऋण प्राप्ति के बारे में ही होने चाहिए। जो ऋण पत्र हैं, डिबेंचर्स जो हैं, वो कभी भी वोटिंग राइट्स के साथ में इश्यू नहीं किए जाएंगे। वोटिंग राइट के साथ में किसी भी प्रकार का ऋण पत्र जारी नहीं किया जाएगा। सिक्योर्ड डिबेंचर्स जो हैं वो टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से हो सकते हैं कि उनके अगेंस्ट कोई असेट सिक्योर्ड है या नहीं है।
जब भी Debentures को इशू किया जाएगा तो उससे रिलेटेड डीआरआर बनाया जाएगा। DRR debentures redemption reserve account. आपने कॉरपोरेट अकाउंटिंग में इसके बारे में पढ़ा होगा कि जिस दिन से Debentures इशू किए जाते हैं उसी दिन से डीआरआर भी बनाया जाता है और उसका जो मैनेजमेंट है वो कुछ इस तरह का होता है कि जिस दिन वो रिडीम होने होंगे उस दिन उनका जो इंटरेस्ट है वो भी कैलकुलेट हो जाएगा और उनको रिजर्व में साल दर साल कितना प्रोविज़न रखना है उसका बारे में भी वो सारी सूचनाएँ बताएगा। अपॉइंटमेंट ऑफ डिबेंचर ट्रस्टीज़ जो है वो ऑप्शन हो सकता है कि अपॉइंटमेंट हो उसका, ताकि जो डिबेंचर होल्डर्स हैं उनका जो इंटरेस्ट है वो प्रोटेक्ट रह सके। जब भी रिडम्पशन होगा तब प्रिंसिपल अमाउंट और जो रिडीम हुआ है प्रिंसिपल अमाउंट उसका पेमेंट होगा। Enforceable contract to take up and pay for debenture, ये एनफोर्स हो सकता है decree of, decree for specific performance के लिए हो सकता है, जबकि ऋण पत्र में कोई विशेष टर्म्स एंड कंडीशन डाली गई हों। यहाँ पर एक प्रोसीजर है जो सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर्स हैं डिबेंचर होल्डर्स के लिए और Debentures के लिए कि वो इन केसेस में आ, आ, कुछ नियमित रूप से नियमावली जारी कर पाए, जैसे कि to prescribe the procedure for securing the issue of debentures, to prescribe the form of debenture trust deed, और भी जो प्रोविजंस हैं वो इसमें दिए गए हैं। लेकिन जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो टाइम टू टाइम इनमें मॉडिफिकेशन भी कर सकती है और इनको चेंज भी कर सकती है। सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर है। अब बात आती है रेमेडीज़ की। अगर जो डिबेंचर होल्डर्स हैं, ऋण पत्र धारक जो हैं, उनको यदि किसी प्रकार का आ, आ, समस्या है या उनको कोई कॉन्फ्लिक्ट है उनके और कंपनी के बीच में, तो उनको रेमेडीज़ दी गई हैं। रेमेडीज़ में जो अनसिक्योर्ड डिबेंचर होल्डर्स हैं वो कंपनी को स्यू कर सकते हैं और कंपनी की प्रॉपर्टी के अगेंस्ट एक्शन ले सकते हैं और वो पिटीशन फाइल कर सकते हैं वाइंडिंग अप की। तो ये हमको ध्यान रखना है कि ये अनसिक्योर्ड डिबेंचर होल्डर्स को रेमेडीज़ गिवन है। अब क्योंकि जो सिक्योर डिबेंचर होल्डर्स हैं उनके डिबेंचर होल्ड डिबेंचर्स के अगेंस्ट में असेट्स हैं, तो असेट्स के ऊपर उनका अधिकार हो सकता है। तो हाँ, जो डिबेंचर और ट्रस्ट डीड हुई है उसके अनुसार वो कोर्ट में जा सकते हैं, वो रिसीवर को अपॉइंट करने के लिए एप्लीकेशन दायर कर सकते हैं। फोर क्लोज़र इस केस में हो सकता है। और जो प्रॉपर्टी जो सिक्योर्ड की गई थी डिबेंचर के अगेंस्ट, उसको वो सेल आउट करने का कह सकते हैं। और यदि उनका जो बैलेंस है वो बकाया है तो वो वाइंड अप के थ्रू भी वो प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन इस प्रकार का जो कंडीशन है वो अराइज नहीं होता है। नॉर्मली डीआरआर बना लिया जाता है और तय समय सीमा में उसका पेमेंट कर दिया जाता है। अब हम बात करेंगे डिपॉजिट्स की। डिपॉजिट्स जो हैं वो वास्तव में कोई कोष तो है ही वो, लेकिन वो एक प्रोसीजर भी हम इसको मान सकते हैं कि जो एक्सेप्टेंस है डिपॉजिट्स को रिसीव करने का वो एक प्रोसीजर है और वास्तव में है भी, क्योंकि आरबीआई गाइडलाइन के अनुसार हर कोई व्यक्ति डिपॉजिट्स को स्वीकार नहीं कर सकता है। अब वास्तव में डिपॉजिट्स हैं क्या? Deposit includes any receipt of money by way of deposit or loan or in any other form by a company, but does not include such categories of amount as may be prescribed in consultation with the Reserve Bank of India. Reserve Bank of India ने जिन जमाओं को स्वीकार करने से मना किया हुआ है उनके अलावा कोई कंपनी यदि जमाएँ स्वीकार करती हैं तो उनको जमाएँ कहा जाएगा। और जो डिपॉजिटर है वो कौन हो सकता है? Any member of the company who has made a deposit with the company in accordance with the provision of section 73(2), या any person who has made a deposit with the public company in accordance with the provisions of section 76। वास्तव में ये जो सेक्शन है 73(2 और सेक्शन 76 इस एक्ट के, वो फॉलो करते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस को, ताकि कोई अवैधानिक रूप से जमाओं को स्वीकार न कर ले। प्राइमरीली देखा जाता है कि जमाएँ स्वीकार करने का अधिकार बैंकों के पास है और जो बैंक्स हैं वो आरबीआई गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए और बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट को फॉलो करते हुए जमाएँ स्वीकार कर लेती हैं। पर यहाँ पर कैपिटलाइजेशन की बात आती है। वास्तव में यहाँ पर डिपॉजिट्स की जब बात हो रही है तो यहाँ पर कैपिटलाइजेशन की बात आ रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं जमाओं को स्वीकार करने से तात्पर्य कैपिटलाइजेशन जो पूंजी है उसको प्रभावित करता है। तो इसके जो रूल्स रेगुलेशंस जो हैं वो इतने टिपिकल बनाए गए हैं। अब हम देखते हैं acceptance of deposit from members only. जब केवल और केवल जो मेंबर्स हैं वो जमाएँ जमा कराते हों। अब जब मेंबर्स की बात आ रही है तो यहाँ पर कंपनी को एक स्पेशल रेजोल्यूशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसमें कि ऐसा कहा गया हो। अब जो कि रूल प्रिस्क्राइब है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, उन्हीं रूल्स के अकॉर्डिंग ही वो जमाएँ स्वीकार होंगी। और यहाँ पर एक रूल आता है that a company may accept deposit repayable after six months but within thirty six months from the date of acceptance of renewal of such deposits. कोई कंपनी जमा स्वीकार कर सकती है जिसका रीपेमेंट छः महीने बाद और छत्तीस महीने के अंदर अंदर होना है। इस लिमिट के अक्रॉस वो जाकर जमाएँ स्वीकार नहीं कर सकती हैं। जो जमाएँ हैं वो जॉइंट नेम से भी हो सकती हैं और जो जमाएँ हैं उनका रिन्यूएशन भी हो सकता है। यहाँ पर सेक्शन सेवेंटी थ्री टू की बात वापस से हो रही है, because the company shall accept or renew any deposit from its member if the amount of such deposits together with the amount of other deposit outstanding as on the date of acceptance or renewal of such deposit exceeds 25% of the aggregate of the paid up share capital and free reserves of the company. यहाँ पर कैपिटल क्लोज तो नहीं बोल बोल सकते, लेकिन यहाँ पर पेड अप शेयर कैपिटल और फ्री रिजर्व का जो योग है उसके पच्चीस परसेंट से अधिक का आउटस्टैंडिंग नहीं होना चाहिए। डिपॉजिट्स जो हैं वो कंडीशन से कंप्लाई होने चाहिए और जो मेंबर्स हैं और जो कंपनी है उनके बीच में यदि कोई स्पेसिफिक टर्म्स एंड कंडीशंस के बीच में बात हुई है तो वो नोटिफाइड होने चाहिए।
नेक्स्ट आता है एक्सेप्टेंस ऑफ पब्लिक डिपॉजिट। यहाँ पर पब्लिक डिपॉजिट की जब बात आ रही है तो एलिजिबल कंपनी होनी चाहिए। अब यहाँ पर एलिजिबल कंपनी का मतलब है कि कोई कंपनी जिसकी जो नेटवर्थ है आ, वो सौ करोड़ से कम नहीं होनी चाहिए और उसका जो टर्नओवर है वो पाँच सौ करोड़ करोड़ से आ, कम का नहीं होना चाहिए। और जो कंपनी है उसको प्रायर कंसेंट मिली होनी चाहिए इस प्रकार की जमाएँ स्वीकार करने की, और उसने एक स्पेशल रेजोल्यूशन रजिस्ट्रार के साथ में फाइल किया हुआ होना चाहिए। इसके बारे में और चर्चा करेंगे। स्पेशल रेजोल्यूशन, क्योंकि उसको जमाएँ स्वीकार करनी है तो उसके लिए एक स्पेशल रेजोल्यूशन होना चाहिए और वो रजिस्ट्रार के पास फाइल होना चाहिए। और जो रूल्स हैं वो आ, मिलते जुलते हैं आ, जो मेंबर्स के आ, जो प्रोविजंस हैं उनसे, और जैसा कि आरबीआई आरबीआई के नोटिफिकेशंस जो हैं उनके रूल्स के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए। यहाँ पर हम उनको जो मेंबर्स के अलावा वाले जो प्रोविजंस हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। No government company eligible to accept deposits shall accept or renew any deposit if the amount of such deposit together with the amount of other deposit outstanding as on the date of acceptance or renewal exceed 35% of the aggregate of its paid up share capital and free reserve of the company. यदि वो deposit paid up share capital और फ्री रिजर्व के 35% से अदर अगर एक्सीड करते हैं तभी वो डिपॉजिट को एक्सेप्ट कर सकती है। यहाँ पर करेक्शन है, नो गवर्नमेंट कंपनी यदि पेड अप शेयर कैपिटल और फ्री रिजर्व से के योग से ये अगर जो डिपॉजिट है वो थर्टी फाइव परसेंट से एक्सीड कर रही है तो वहाँ पर वो डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं कर सकती है। नेक्स्ट है, no eligible company shall invite or accept or renew any deposit in any form carrying a rate of interest or pay brokerage thereon at a rate exceeding the maximum rate of interest or brokerage prescribed by the RBI for acceptance of deposit by non-banking financial companies. कोई भी एलिजिबल कंपनी है जो कि क्लासिफाइड नहीं है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी और कॉरपोरेशन के रूप में, और वो आरबीआई द्वारा निर्धारित जितनी भी सीमाएँ हैं ब्रोकरेज की हो, चाहे रेट ऑफ इंटरेस्ट की हो, चाहे डिपॉजिट की हो, उनको अगर वो एक्सीड करती है तो वो जमाएँ स्वीकार नहीं कर सकती है। The company shall not reserve to itself either directly or indirectly a right to alter, वो ऑल्टर नहीं कर सकती है to the prejudice और disadvantage of the depositor. Depositor जो है उसके बेनिफिशियल जो ना हो any of the term and condition of the deposit, कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन ऐसी नहीं रख सकती है जो कि जो डिपॉजिटर्स हैं उनके हक का ना हो। Deposit trust deed and deposit insurance contract after circular और circular in form of advertisement is issued and deposit are accepted. Means वो किसी भी फॉर्म में किसी भी प्रकार से ऑल्टर, प्रीजुडिस या जो डिपॉजिटर है उनके डिसएडवांटेज के लिए चेंजेस नहीं कर सकती हैं। Complying with the condition requirements acceptance of deposit, जैसा कि टर्म्स एंड कंडीशन में बताया गया हो। तो यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट बात ये आ रही है कि जो कंपनी है वो सभी रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करेगी by the way of issue of a circular to its member, उसके मेंबर्स को एक सर्कुलर वो इशू करके showing that the total number of depositor and the amount due toward deposit in respect of any previous deposit accepted by the company and such other particulars. इसमें सारे जो पर्टिकुलर्स हैं वो होने चाहिए। जो भी कंपनी है उसको एक कॉपी सर्कुलर की एक कॉपी और स्टेटमेंट के साथ में जो डेट ऑफ इशू है उसके तीस दिन पहले रजिस्ट्रार को जमा करानी होगी।
Every company shall deposit such sum which shall not be less than 15% of the amount of it, its deposit maturing during a financial year and the next financial year following. The amount shall be kept in a scheduled bank in a separate bank account to be called as the deposit repayment reserve account. यहाँ पर क्योंकि जो डिपॉजिटर्स हैं उनके इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने के लिए जो कंपनी है उसको कम से कम पंद्रह परसेंट हिस्सा डिपॉजिट्स का जो कि रिपेबल है अभी के फाइनेंशियल ईयर में और उसके सक्सेसिव फाइनेंशियल ईयर में, वो एक शेड्यूल बैंक में जमा कराना होगा ताकि उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके। क्रिएशन ऑफ चार्ज, ये इम्पोर्टेंट है। Every company accepting secured deposits from the public shall within 30 days of such acceptance create a charge on its asset. Asset पर चार्ज वो क्रिएट करना होगा, क्योंकि यहाँ पर चार्ज का एक अलग से एक हेडिंग है, पॉइंट है, जिसको later on we will discuss. Obtaining rating, ये थोड़ा सा टेक्निकल है, क्योंकि जब कोई भी कंपनी डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है तो जो उसके डिपॉजिटर्स होते हैं उनको ये पता होना चाहिए कि वो जिस कंपनी में अपने डिपॉजिट, अपना जो फंड्स हैं उनको डिपॉजिट कर रहे हैं, तो क्या कंपनी उनको प्रोटेक्ट कर पाएगी या उनका जो एप्लीकेशन है वो ऑप्टिमम वे में कर पाएगी। तो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आता है क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज का, जो किसी भी कंपनी की क्रेडिट वर्दीनेस शो करती है। जैसे कि इसके क्राइटेरिया बहुत अलग-अलग होते हैं। आ, कोई भी कंपनी है वो किस तरह से डिपॉजिट्स को आ, स्वीकार करती है, फिर उनको किस प्रकार से उनको मैनेज करती है, फिर उनको किस प्रकार से उनको यूज़ करती है उन फंड्स को, और वो टाइमली पेमेंट करती है या नहीं करती है। क्रेडिट वर्दीनेस में timely payment is very important. यदि कोई भी कंपनी टाइमली पेमेंट नहीं करती है, फंड्स को ढंग से मैनेज नहीं करती है, तो उनकी जो रेटिंग है वो बहुत नीचे की तरफ और बेकार होती है। बेकार मीनिंग कि उनकी जो क्रेडिट वर्दीनेस है वो अच्छी नहीं है। लेकिन जो कंपनीज डिपॉजिट्स को टाइमली मैनेज करती हैं और टाइमली उनका रिपेमेंट करती हैं, उनकी जो क्रेडिट रेटिंग है वो बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पर जो क्रेडिट रेटिंग है वो बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। और भी इसमें आ, आ, जो प्रोविजंस हैं उनको कंप्लाई करना होता है, क्योंकि यहाँ पर डिपॉजिट जो है वो इन्वेस्टर्स का प्रोटेक्ट, उनको उनका जो इंटरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट करना होता है। तो जो प्रोविजंस हैं उनको बहुत ध्यान से और बहुत केयरफुली फॉलो करना होता है। अब हम डिस्कस करते हैं general rules as to deposits. जो जनरल रूल्स हैं उन वो क्या हैं? रीपेमेंट ऑफ डिपॉजिट्स है वो according to terms and condition होना चाहिए। अगर कोई डिफ़ॉल्ट है यहाँ पे तो जो भी डिपॉजिटर्स, डिपॉजिटर्स जो हैं वो ट्रिब्यूनल में जाकर कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं और जो उनका जो भी उनके ड्यूज़ हैं उनके लिए डिमांड कर सकते हैं। और वो जो क्रिएशन है डिपॉजिट रिपेमेंट रिजर्व अकाउंट उसका भी वो भी एक प्रोविज़न का हिस्सा है और उनको टाइमली मेंटेन करना होता है। तो आज का ये लेक्चर इतना ही है। नेक्स्ट लेक्चर में हम चार्जेस के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.